Hi guys, welcome to Gyanear. दोस्तों आज हम बात करेंगे KFT Test या RFT Test के बारे में कि ये क्यों किया जाता है, क्या होता है, कैसे किया जाता है, क्या क्या पता चलता है। सो वीडियो को आप पूरा देखें। दोस्तों हमारे व्यूअर उनकी डिमांड थी भाई थायराइड LFT इन पर वीडियो बनाइए, KFT पर। देखो भाई LFT thyroid के ऊपर मेरा पहले वीडियो है, आप वो देख लेना, ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है। सर्च करोगे Gyanear LFT Gyanear thyroid तो मिल जाएगा। लेकिन आज हम बात करेंगे क्या KFT या RFT के बारे में। नाम से क्लियर है, KFT मतलब कि kidney function test या RFT मतलब कि Renal Function Test. बात एक ही है कि रीनल वर्ड जो होता है किडनी के लिए होता है। तो कोई भी टेस्ट होता है उससे ये पता चलता है कि फंक्शनिंग टेस्ट अगर कर रहे हैं तो भाई अंग काम कैसे कर रहा है। अगर LFT की बात की जाए तो लीवर फंक्शन टेस्ट होता है, उसमें पता चलता है भाई लीवर कैसा काम कर रहा है, लीवर में क्या एबनॉर्मेलिटी है। तो इसमें किडनी के बारे में पता चलता है। अभी क्या होता है कि जब भी किसी व्यक्ति का RFT किया जाता है तो मतलब कि उसके बारे में हम पता कर रहे हैं कि भाई किडनी में क्या फंक्शनिंग चल रही है, किडनी में क्या एबनॉर्मेलिटी है, किडनी हिसाब से वर्क कर रही नहीं कर रही। तो इसको हमें पता कैसे चलेगा भाई किडनी काम क्या करती है, पहले आप इसको समझो। किडनी करती है भाई इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस करती है, भाई आपकी बॉडी में क्या रखना है क्या नहीं रखना, क्या बाहर निकालना है क्या नहीं रखना, जो भी हो, सोडियम पोटेशियम क्लोराइड इनका मेंटेनेंस करती है, बैलेंस करती है, किडनी का काम है। ब्लड को फिल्टर करती है, जाहिर सी बात है ब्लड के अंदर जो भी टॉक्सिन्स होते हैं उनको बाहर करेगी और बिल्डर ब्लड को हमारी बॉडी में सुरक्षित रखेगी, ठीक है ना। तो ये एक प्रकार से बोला जाए तो यही काम है। कुछ हार्मोन प्रोडक्शन करती है, रेनिन वगैरह जो भी बनाती हैं, रेनिन हो गया अपना, एरिथ्रोपेप्टिन आता है, एरिथ्रोपेप्टिन, ये सब बनाती है। ये रेनिन वगैरह क्या होता है, हमारे ब्लड प्रेशर के लिए इंपॉर्टेंट हार्मोन्स होते हैं जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल और जो भी करते हैं, ठीक है ना। तो hormone production, urea production, urine production sorry, और ब्लड फिल्ट्रेशन, ये तीन काम किडनी के हैं। तो अगर अपन को किडनी का काम जानना है, किडनी का फंक्शन जानना है, मतलब कि kidney function test करना है, तो हमें दो सैंपल की जरूरत पड़ती है, यूरिन की और ब्लड की। तो जब भी किसी व्यक्ति का RFT किया जाता है तो उसमें यूरिन सैंपल भी लिया जाता है और ब्लड सैंपल भी लिया जाता है। तो दोनों में ही कुछ ना कुछ पता चल जाता है, दोनों की ही रिपोर्ट आती है साथ में। तो इसमें मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा रिपोर्ट के बारे में, बट हाँ आज के वीडियो आप देख के समझ जाओगे कि RFT क्यों किया रहा है, क्या पता चल रहा है। तो शुरू करते हैं। अब समझो कि किडनी के बारे में। किडनी के अंदर नेफ्रॉन्स होते हैं, नेफ्रॉन्स के अंदर क्या होता है, मेरा एक वीडियो है आप वो देख लेना, किडनी को थोड़ा डिस्क्राइब किया है मैंने बहुत डिटेल में आसान भाषा में, तो वो देख लो। किडनी के अंदर जो नेफ्रॉन होता है उसके अंदर क्या होता है, ग्लोमेरुलर होता है, ठीक है ना। ग्लोमेरुलर और ट्यूबुलर पार्ट, ये दो पार्ट हैं, यही सब कुछ कर रहे हैं, फिल्ट्रेशन और जो भी है टॉक्सिन्स को इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस, ये दो ही पार्ट करते हैं, ग्लोमेरुलर और ट्यूबुलर।
अपन को क्या है, कुछ टेस्ट ऐसे होते हैं जिनसे ये पता चलता है कि ग्लोमेरुलर कितना अच्छा काम कर रहा है, मतलब फिल्ट्रेशन, ब्लड का फिल्ट्रेशन कैसा कर रहा है। और कुछ ऐसे पार्ट हैं टेस्ट के अंदर जो कि ये बताते हैं कि ट्यूबुलर कैसा काम कर रहा है। नेफ्रॉन का जो ट्यूबुलर है, नेफ्रॉन मतलब किडनी ही बोलेंगे आप, क्योंकि नेफ्रॉन बहुत सारे होते हैं, लाखों होते हैं, ठीक है ना। तो ये इलेक्ट्रोलाइट का बैलेंस, सोडियम पोटेशियम कितना क्या रख रहा है, जो भी है, ये कैसा काम कर रहा है। तो इसमें कुछ टेस्ट करते हैं, जब ब्लड का सीरम टेस्ट किया जाता है, ब्लड का टेस्ट करते हैं, तो उस समय पता क्या क्या चलता है। देखो भाई, उसमें जो भी टेस्ट होते हैं सब पहले अपन ब्रीफ में समझते हैं। क्रिएटिनिन पता चलता है, जीएफआर पता चलता है, उसके बाद uric acid, यूरिया, एल्ब्यूमिन, ये सब पता चलता है। इनसे ये कहाँ फिल्ट्रेशन होता है, ये ग्लोमेरुलर में, ठीक है ना, ग्लोमेरुलर, इसमें पता चल जाता है कि ग्लोमेरुलर में कोई खराबी है नहीं। अगर बात की जाए कि भाई ट्यूबुलर में क्या होता है, तो सोडियम पोटेशियम इनका अगर लेवल पता चल जाए हमें, तो हमें पता चल सकता है ट्यूबुलर में क्या है, क्योंकि ये आयंस का जो भी है फिल्ट्रेशन है, बैलेंस बनाना इलेक्ट्रोलाइट्स का, तो यही करती हैं, ट्यूबुलर पार्ट होता है। तो अब समझते हैं हम फटाफट से टेस्ट में क्या क्या शो होता है। तो ब्लड टेस्ट की बात की जाए तो ब्लड टेस्ट में सबसे नंबर वन पे आता है दोस्तों क्रेटिनिन का लेवल। क्रेटिनिन एक ऐसा टॉक्सिन होता है जो कि हमारी बॉडी में रखा नहीं जाता, ठीक है। अगर ये ब्लड के अंदर है तो समझ लो कि भाई किडनी इसको फिल्टर नहीं कर पा रही है। क्रेटिनिन ये ब्लड टेस्ट में पता चलेगा, जो कि RFT के अंदर होना है। तो क्रेटिनिन कितना होना चाहिए ब्लड के अंदर, 0.8 से लेकर 1.4 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होना चाहिए, इतना है चलेगा। इससे ज़्यादा है तो समझ लो किडनी सही से वर्क नहीं कर रही है, क्रेटिनिन को नहीं फेंक रही बाहर, उसको एक्सक्रीटेड नहीं कर रही, एक्सक्रीट नहीं कर पा रही है। तो क्रेटिनिन का लेवल जानना बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो इससे हमें पता चल जाता है किडनी की फंक्शनिंग, मतलब कि ग्लोमेरुलर सही से फिल्टर ही नहीं कर रहा है ब्लड। और यहाँ पे दोस्तों एक और चीज़ मैं ऐड कर दूं कि ये जो टेस्ट किया जाता है RFT और kidney function test, ये कब किया जाता है भाई? अगर किसी कीमोथेरेपी चल रही है या कोई ऐसी दवा स्टार्ट करना है डॉक्टर को कि भाई उसको देखना है किडनी सही से वर्क कर रही नहीं कर रही, क्योंकि अधिकतर दवाइयों में किडनी की खराबी को देखा जाता है। किडनी खराब अगर होगी, किडनी डैमेज होगा तो दवाई नहीं दी जाती, तो इसलिए इसको किया जाता है। या तो दवा चलानी है या दवा चल रही है उसकी मॉनिटरिंग करना है कि भाई काम कर रही नहीं कर रही, या कोई दवा देने से पहले ये देखते हैं कि किडनी सही है या नहीं, हेल्दी है या नहीं, ये दवा और नुकसान ना पहुंचा दे, तो इसलिए इस टेस्ट को किया जाता है, ठीक है ना। तो अभी सेकंड पैरामीटर पर समझते हैं हम दोस्तों क्या होता है यहाँ पे जीएफआर। ये जीएफआर क्या होता है? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बोलते हैं इसे, जिसमें मैंने बताया कि ग्लोमेरुलर होता है जो कि फिल्ट्रेशन का काम करता है, ये इसकी फिल्ट्रेशन की रेट होती है, ठीक है ना। तो ये क्या है, आ, इसमें एक पर, पर मिनट में इसको काउंट करते हैं भाई एक मिनट में कितना फिल्टर कर रहा है जीएफआर, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ब्लड में क्रेटिनिन के लेवल को ही कैलकुलेट किया जाता है, कुछ फॉर्मूलाज होते हैं उनमें इसकी वैल्यू को पुट किया जाता है और कुछ ऑनलाइन कैलकुलेटर्स भी होते हैं उनसे इनको पता चल जाता है, ठीक है ना।
तो इसमें ऐसा कोई ज़्यादा खास होता नहीं है कुछ, इसको बस ये है कि क्रेटिनिन को ले लो, उससे आप कैलकुलेट करो, जीएफआर पता चल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ओवरऑल क्रेटिनिन ही इसमें फिल्टर हो रहा है। तो कितना लेवल होना चाहिए जीएफआर का, जीएफआर कितना आना चाहिए, इसका जो आना चाहिए 90 से लेकर 120 एमएल पर मिनट आना चाहिए, कि इतना तो होना ही चाहिए, फिल्ट्रेशन रेट इतना होना चाहिए, एक मिनट में इतना फिल्टर होना चाहिए, 90 से लेकर 120 मिलीलीटर फिल्टर होना चाहिए, ये जीएफआर होता है, ठीक है। और इसमें ज़्यादा डीपली नहीं बताऊं क्योंकि कैलकुलेशन है, आप देख लेना, इंटरनेट पर सर्च करेंगे आप कि जीएफआर कैलकुलेशन, आपके सामने फार्मूला आ जाएगा, उसमें क्रेटिनिन का लेवल डालो, वॉल्यूम डालो, सब पता चल जाता है, ठीक है। तो ये जीएफआर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे हमें रेट पता चलती है। तीसरा क्या है दोस्तों, यहाँ पे uric acid का, यूरिक uric acid का लेवल। भाई जाहिर सी बात है, uric acid मतलब क्या है, प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म के बाद हमारी ब्लड के अंदर uric acid बनता है। अगर ये ज़्यादा बन रहा है तो इसको किडनी ही फिल्टर करती है एक प्रकार से। तो अगर ये ज़्यादा बनेगा तो क्या होगा, आपको गॉट होगा, जोड़ों में दर्द होगा। इसके ऊपर वीडियो है अपना, देख लेना। जोड़ों में दर्द बढ़ने लगेगा, कई बार ऐसी कंडीशन फंस जाती है कि जोड़ों में दर्द हो रहा है तो आदमी परेशान हो जाता है। डॉक्टर कहता है भाई एक काम करो, एक KFT और करा लो, जिससे और पता चल जाएगा। तो uric acid का लेवल भी जानना बहुत जरूरी होता है। कितना होना चाहिए ब्लड के अंदर, 3.5 से लेकर 6 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होना चाहिए, इतना नॉर्मल माना जाएगा, इससे कम कर ही नहीं सकते आप, ठीक है। लेकिन अगर ये बढ़ रहा है तो समझ लो कि किडनी में खराबी है, फिल्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है और गॉट गठिया समस्या हो जाएगी, जोड़ों में दर्द होगा क्योंकि वहाँ पे uric acid आ जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर मेरा डिटेल वीडियो है, आप देख लेना। फिर क्या है दोस्तों, यूरिया। यूरिया मतलब कि इतना ज़्यादा खास होता नहीं, बट ये भी शो किया जाता है। इसमें क्या भाई 40 से लेके 20 से लेके 40 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा है तो समझ लो भैया यूरिया आपके ब्लड में बढ़ रहा है, किडनी इसको फिल्टर कर नहीं रही, तभी तो ये ब्लड के अंदर बढ़ रहा, तो किडनी खराब है या डैमेज हो चुकी है, ठीक है, या बोलना चाहिए डिहाइड्रेशन है। डिहाइड्रेशन की वजह से भी यूरिया बढ़ जाता है, मतलब पानी की कमी है उसमें ही बढ़ जाता है। तो ये कितने 4 पॉइंट हो गए। उसके अलावा creatinine, creatinine क्लियरेंस मतलब कि क्रेटिनिन तो हमने देख लिया, क्रेटिनिन को निकालना था नहीं निकाला, लेकिन उसकी क्लियरेंस क्या है, मतलब कि क्रेटिनिन का क्लियरेंस मतलब कि वही क्रेटिनिन का जो लेवल होता है उसको ही फिर से एक फॉर्मूला होता है, उसमें इसको पुट किया जाता है, उससे पता चल जाता है कि क्रेटिनिन का क्लियरेंस क्या है। भाई इसका फॉर्मूला ये ऐसा होता है कि भाई क्रेटिनिन आपके ब्लड में भी होगा और आपके यूरिन में भी होगा, मतलब कि ब्लड के अंदर है तो वो ब्लड में है, बॉडी के अंदर है, अब वो किडनी के अंदर गया, फिल्टर हुआ तो वो क्या पहुंच गया, यूरिन के अंदर। तो कुछ यूरिन के अंदर भी है क्रेटिनिन और कुछ ब्लड के अंदर भी। तो इन दोनों के सैंपल्स, इनकी दोनों की बोलना चाहिए कि रीडिंग को एक फॉर्मूले में डाला जाता है। फॉर्मूला कौन सा होता है, creatinine in urine जो डिवाइडेड बाय क्रिएटिनिन सीरम, मतलब ब्लड सीरम, और इसको मल्टीपल कर जाता है कैसे, वॉल्यूम अपॉन टाइम। तो ये इसका फॉर्मूला है भाई। क्रिएटिनिन तो आपके ब्लड में भी है और यूरिन में भी है, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि क्रिएटिनिन का क्लियरेंस क्या है, ठीक है। तो ये भी जानना बहुत जरूरी हो जाता है। उसके अलावा बात की जाए सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स, जो कि ब्लड के अंदर ही होती हैं, जाहिर सी बात है। ब्लड के अंदर कितना इलेक्ट्रोलाइट है सीरम, मतलब ब्लड सीरम के अंदर, तो इसमें सोडियम कितना होना चाहिए, सोडियम और पोटेशियम ही देखा जाता है ज़्यादातर। तो सोडियम जो है 135 से लेकर 145 तक चलेगा, इक्विवेलेंट टू लीटर, ठीक है ना, ये चलेगा। और पोटेशियम कितना होना चाहिए, पोटेशियम होना चाहिए 3.5 से लेके 5.5 मिलीग्राम मिली इक्विवेलेंट, ठीक है ना। तो ये इलेक्ट्रोलाइट हमारे ब्लड में भी होते हैं, तो उनको देखा जाता है कि इतने बीच में होना चाहिए। तो अभी ये जो भी टेस्ट बताया मैंने आपको, creatinine, GFR, urea, uric acid और ये सब हो गया, तो इससे हमें ये पता चल गया कि भाई ये चीज़ें ब्लड के अंदर कितना बढ़ रही हैं, किडनी सही से वर्क नहीं कर रही है, इनको फिल्टर नहीं कर पा रही है। अब बात करेंगे कि भाई इसमें एक और टेस्ट किया था क्या, यूरिन टेस्ट। यूरिन टेस्ट में क्या पता चलेगा आपको, pus cell देखी जाएगी, उसमें ब्लड तो नहीं आ रहा वो देखा जाएगा, प्रोटीन तो नहीं आ रहा, मतलब कि एल्बुमिन तो नहीं आ रहा। एल्बुमिन हमारे ब्लड में होता है लेकिन वो जाना नहीं चाहिए, बाहर नहीं जाना चाहिए, लेकिन वो अगर किडनी के थ्रू जा रहा है तो समझ लो कि प्रोटीन बाहर निकाल रही है बॉडी, ठीक है। एल्बुमिन नहीं होना चाहिए, एल्बुमिन है कि नहीं, ठीक है। और और क्या बोलते हैं इसमें शुगर भी देखा जाता है, जाहिर सी बात है शुगर तो नहीं आ रहा है, ठीक है। और स्टोन, स्टोन के कुछ पार्टिकल्स आ सकते हैं। तो ये नॉर्मल सा इसमें यूरिन का एनालाइज किया जाता है कि भाई यूरिन में ये सब ना हो, तो इन सबसे एक अंदाजा लगाया जाता है कि KFT Test मतलब कि फंक्शनिंग ब्लड में क्या क्या चीज़ें हैं और यूरिन में क्या क्या चीज़ें हैं। तो इसे ओवरऑल बोलते हैं क्या, Renal Function Test. इससे हमें पता चल जाता है कि ग्लोमेरुलर में कोई प्रॉब्लम है, ट्यूबुलर में कोई प्रॉब्लम है, या छानने में या फिल्ट्रेशन में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करने में क्या समस्या है। यही होता है RFT या KFT, renal function test बोल लो या रीनल जो है kidney function test. इसमें एक और चीज़ याद कर जोड़ना चाहूँगा दोस्तों कि हमेशा इसको जो है मॉर्निंग में इसका सैंपल दिया जाता है, सुबह सुबह दिया जाता है और इससे पता चल जाता है। अगर आपको ज़्यादा सीवियरिटी है तो फिर बोलते हैं भाई एल्बुमिन के ही जांच की जाती है, तो फिर 24 घंटे का ही बोलते हैं, रैंडम भी ऐसा टेस्ट सैंपल लिया जाता है, दोनों ही सैंपल को लिया जाता है, ब्लड के भी और यूरिन के भी। और ये जाँच जो है दोस्तों पाँच छः सौ रुपये में हो जाना चाहिए, ज़्यादा महंगी नहीं होती वैसे तो। अब आप देख लेना अपने एरिया में क्या पैसा लेता है करने वाला, तो यही होता है। अब वो क्या होता है कि अलग अलग पैथोलॉजी वाले का अलग अलग पैरामीटर्स हो सकता है, एक दो पैरामीटर्स ज़्यादा शो कर दे। यहाँ पे मैंने आपको मेन मेन पैरामीटर्स बता दिए हैं कि भाई इस तरह से KFT को किया जाता है। कोई हो सकता है pus cell को ज़्यादा डिटेल में बता दे या जो भी हो।
तो यहाँ पे मैंने आपको एक और चीज़ बता दूं कि pus cell कई लोग नहीं समझते हैं कि pus cell का मतलब होता है कि भाई कोई इन्फेक्शन हो गया आपके यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में, यूरिनरी ट्रैक्ट में, किडनी में, यूरेटर में, तो वहाँ पे क्या पस बनने लगता है, मवाद। तो मवाद के कुछ कण आने लगते हैं, डब्ल्यू बी सी के कुछ कण आने लगते हैं, या कई बार ब्लड आ जाता है, इंजरी हो जाती है स्टोन की वजह से, नुकुला नुकुला स्टोन होता है तो उसकी वजह से ब्लड आ जाता है कई बार। तो ये ब्लड से हमें पता चल जाता है क्या समस्या हो सकती है। तो ये होता है दोस्तों K F T R F T. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो लाइक करें, अगर कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसे ही कंटेंट और बनाने के लिए। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।